Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। एक जुलाई यानी आज से आज़ादी के बाद से देश का सबसे बड़ा tax reform goods and service tax यानी GST लागू हो गया। इस टैक्स के लागू होने से घर का खर्च बढ़ जाएगा, क्योंकि खाने पीने की कई रोजमर्रा की चीजों के दाम बढ़ जाएंगे। ब्रांडेड आटा, पनीर, मक्खन, तेल और मसालों पर टैक्स लगा दिया है, जो पाँच से अठारह फीसदी के बीच है। भारतीय रेलवे अब ऑनलाइन वेटिंग टिकट जारी नहीं करेगा। अब केवल कंफर्म और आर ए सी टिकट ही ऑनलाइन मिलेंगे। भारतीय रेलवे एक जुलाई से राजधानी, शताब्दी, दुरंतो और मेल एक्सप्रेस ट्रेनों की तरह ही सुविधा ट्रेन चलाएगा। इन ट्रेनों में यात्रियों को केवल कंफर्म टिकट ही दी जाएंगी। इसके साथ ही प्रीमियम ट्रेनों का संचालन बंद कर दिया जाएगा। रेलवे ने शताब्दी, राजधानी और कई अन्य ट्रेनों के कोचों की संख्या बढ़ाने का भी फैसला किया है। गोल्ड खरीदने पर सरकार ने तीन फीसदी टैक्स लगाया है। मेकिंग चार्ज पर पाँच फीसदी टैक्स लगता है। घूमना फिरना हो जाएगा महंगा। हवाई टिकट से यात्रा करने पर आपको टिकट तो सस्ता मिल जाएगा। ए टी एम में फ्री ट्रांजैक्शन के बाद होने वाले पेड ट्रांजैक्शन पर भी टैक्स रेट बढ़ जाएगा। चेकबुक यूज करने पर भी लगेगा टैक्स। GST के बाद महंगे हो जाएंगे ये सामान। मक्खन, टेलीविजन, फुटवेयर, बिस्किट, कॉर्नफ्लेक्स, हाथ की घड़ी, जैम, बेबी फूड और छोटी कारें। GST के बाद सस्ती हो जाएंगी ये चीजें। मोबाइल, पाँच सौ से कम के जूते, रेडीमेड गारमेंट्स, विकलांग के लिए कार, दवाइयाँ, रिन्यूएबल एनर्जी डिवाइसेस, लोहे से बनी चीजें, हाथ से बने म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स, कॉन्टैक्ट लेंसेज और प्रोसेस्ड भोजन की कमी आएगी। GST कर से मुक्त हैं ये चीजें। मीट, मछली, दूध, अंडा, नमक, गर्भ निरोधक दवाइयाँ, ताज़ा फल, सब्जी, नॉन ब्रांडेड अनाज, आटा और गेहूं, न्यायिक और गैर न्यायिक स्टैम्प पेपर, गैर कीमती धातु, चूड़ी और एग्रीकल्चर हैंड टूल्स आदि।